सारे कोश्चन्स ये एक्जाम में आये हुए हैं और ये चेप्टर मैं बोलू ना तो एक्जाम में पूछा भी जाएगा और बाकी कैश फ्लो और अधर जितने भी चेप्टर है ना आपकी किताब में उसका तो 10% भी नहीं है ये आप भी देख रहे हो कि सिंपल सा कुश्चन है कुछ एक पूइंट पूछता है और हम जवाब दे देते हैं ठीक है चलिए सवाल में क्या है जब कभी भी आपको नॉर्मल रेट दे देगा ना तो समझ जाना कि आपसे वो इविडेंट इल्ड वाला मेथड पूछने की कोसिस कर रहा है यही हमारा था नॉर्मल बाकी यहां पर नेट एसेट्स भी हो सकता है तो मैं दोनों मेथड से करके ने ओपरेटिंग कॉस्ट दे दिया और इंट्रस्ट दे दिया खर्चे यानि इंकम दे दिया और उसके कुछ खर्चे और हर साल का दे रखा है अज्यूम रेट आफ टेक्स साथ परसेंट रहेगा और अर्निंग बारा परसेंट रहेगा हमारा तो हम डिविडेंट वाले को कि यहां पर हैंने से कैसे निकाल लेंगे टोर्टाल वेसिट कर लेंगे उस्मेंस कर देंगे हम प्रेफिर्ञि橋 यह व्यक्तम अच्छे घ्यर्णिमन कंद सkड़ूर से कह Meaning है उसको मेन टेसिक नि reporter से सर नेट एसिट मेफ़ड से हमारे पास टोटल एसिट गीवन है सर टोटल एसिट क्या गीवन है सब्सवाल ने कहा नहीं मैं अपनी मर्जी से निकाल रहा हूं मैंने कर दो इसमें से क्या प्रिलिम्नरी एक्सपेंस कितने गां था मारा माइनस कार दो प्रफ्रेंस श्यएव क्यापटल कितने का है था यहीं नहीं चलो माइनस कर दो एक्स लाइबिलिटी यह थो लाइबिलिटी तो सर है कितने है चार लाग यह आगे हमारा net asset कितने आगे फटा फट माइनस करो कितने आगे तीन लाग पच्चे सजा अब इसको divide किस से कर दे हम number of shares तो value of shares that is तीन लाग पच्चे सजार divided by आपको share दे रखा है धाई लाग दस रुपए का that is आपका पच्चे सजार निकाल दो क्या आगे कितने तीस रुपए तेरा यह value आगे सवाल में कुछ नहीं बोला था तो यह answer जो निकाल के देखा है दिखा है न यह पता कौन से method से निकाल के दिखा रहे है dividend के साब से तो net assets method से आगे आप dividend वाले से भी देख लेते है exam में आया वह questions है become owners में question आया है बच्चे न इस वाले सवाल में यह देखके घबरा गए assets हमारा चाहिए यह वह assets जिसकी value हो market value और हमेशा preliminary expense underwriter share discount on issue of shares इनका market value हमेशा 0 ही होता है कभी भी आप preliminary expense को क्या है वो तो आपका एक fictitious assets है इसको market में बेचने जाओगा तो market value बताए या ना बताए always क्या होगा जीरो इसलिए क्या करते है मैंने पीछे format में नहीं लिखा था लेकिन मैंने भी बता दिया ठीक है तो बच्चे इस वाले point को देखे घबरा गए सर यह क्या है तो जब कभी भी आपको तो तीन चार सालों का profit देदेगा तो हमेशा average profit का इस्तमाल करिएगा हमेशा किसका लेना होगा में average profit का तो चलिए कितने साल का profit था हम पहले profit को निगाल लेते हैं कितने साल का दे रखा था सर एक दो तीन चार पांस सालों मैं पांच कॉलम्म बना लेता हूं कि पास्ट कि एक इंड थार्ड पूर्थ फिफ्ट ठीक है सबसे पहले sales दे रखा है आपको सर sales कितना है छे साथ आठ पांच नो छे साथ आठ और क्या था पांच और नो पांच और नो लागए उपर इयर भी लिखी देते हैं सिस्टेमेटिक तेरा चौदा पंदरा सोला सत्रा दो हज़ार तेरा चौदा पंदरा सोला सत्रा यह यह हम निकाल रहे हैं profit calculate particular minus क्या कर दोगे इसमें से expense सर expense क्या क्या है सवाल में सबसे पहले यह भी आपका expense है और interest भी expense है माइनस कर दीजिए सबसे पहले माइनस कर दोगे आप expense तो expense अब operating cost की बात करें तीन पैंतालेस तीन पिच्चानवे तीन पैंतालेस त्री 95 और चार लाग पैंतालेस अजार अगला है हमारा 295-495 295-495 ठीक है माइनस क्या कर देंगे आप interest कि अगर interest की हम बात करें इंट्रस क्या है हर किसी का fix है पच्चेस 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 हजार पच्चेस हजार यह ना इंट्रस हमारा 25-25-25 कि सवाल में देखो तो लॉंग ट्रॉम बोरोईंग का भी दे रख है आपको 12% और 12% अगर निकालते हो धाई लाग का तो कितना बनता है देट इस तीस अजार कितना बनता है हमारा तो यहां पर है यह इंट्रस्ट अन लोन यहां पर क्या है यह इंट्रस अन लोन तो सवाल के साफसे साथ डिबेंचर वाला भी तो इंट्रस माइनस होना चाहिए न क्योंकि सारे इंट्रस माइनस करोगे यह लोन वाला इंट्रस्ट है हमें किसका इंट्रस माइनस करना पड़ेगा और डिबेंचर वाला इंट्रस कितना बन रहें 30,000 बन रहें सर कैसे बन रहें 30,000 तो धाई लाग रुपे पर आप 12% निकालिएगा तो बन रहें कितना तो सिंपल सी बात है आप 30-30,000 रुपे हर जगह से माइनस कर दीजिए ए एक और इंट्रस माइनस कर दीजिए अब यहां एक प्रॉफिट जनरेट हो जाएगा हर एक का निकाल ले जल्दी हो जाएगा पहले का मैं निकाल रहा हूं दूसरे का कोई और निकाल ले दो लाग दूसरे का बताइए दूसरे का धाई लाग चलिए दूसरे का धाई लाग तीसरे का थ्री लैग कि इसका कि पंदरा और सोला का भी निकाल लिए और इसका कि इसके बाद यह आगया प्रॉफिट क्या इसमें से टेक्स माइनस है क्या इस प्रॉफिट में से टेक्स माइनस है नहीं है तो बिफोर टेक्स माइनस क्या कर देंगे इसमें से टेक्स का रेट आपको सिंपली कुश्चन में 60% कह रहा था तो आप 60% निकाल लेंगे इसका निकलेगा 60% तो एक बीस इसका 60% एक पचास इसका 60% एक असी एक पचास का 60% नबे और तीन पचास का 60% दो दस अब जो हमारे पास प्रॉफिट निकल के आएगा देट इस प्रॉफिट आफ्टर टेक्स है के नहीं यह आ गया हमारा 80 यह आ गया 1 लैक और यह आ गया 1 120 यह 20 और यह आ गया 60 और यह 140 एवरेज प्रॉफिट कैसे निकालते हैं आपने 12 क्लास में बहुत सिखा है गुडविल वाले चेप्टर में सभी को जोड के किस से डिवाइड कर देंगे क्योंकि पांस सालों का प्रॉफिट है तो पांस से डिवाइड कर देंगे तो अब सभी को मैं जोड लूँ अगर 80 एक असी एक बीस साथ एक चालेश टोटल कितने हो गए पांच लाख होए कितने आ गए आपका प्रॉफिट आ गया एक लाख डैस प्रॉफिट क्या आ गया आपका पहले यहां तक देख ली दिया यह सिंपल सा स्कुलेशन में बोला हुआ था प्रॉफिट कितने आ गए एक लाख ज़िए तो आप सींपल सा मेफ्ट से कैलकुलेशन कर लेते हैं किया बोला था मैंने प्रॉफिट आफ्टर टेक्स कर दो ट्रांसफर करना जो भी आपको जनरिजम में तो सवाल में क्या journalism में transfer करने की कोई बात कह रहा है तो यहाँ पे कहीं भी सवाल में journalism करने की कोई भी बात नहीं कहता है सर ठीक है सर 0 है अब मैंने कहा minus कर दो preference share का dividend preference share ही नहीं है तो dividend कहें का कितने आगए 1,00,00 अब 1,00,00 जो आया है इसके बाद हम dividend rate निकाल पाएंगे dividend rate क्या होता है सर 1,00,00 रुपए divided by value of shares value of shares अगर देखो तो कितने का है हमारा धाई लाग का तो डिवाइड धाई लाग इंटू में 100 क्या आया 40 अब dividend value per share निकालने के लिए क्या था जो हमने dividend rate निकाला डिवाइड कौन सा rate करते हैं जो दे रखा होता है सवाल में और इंटू में paid up capital तो डिवाइड वैल्यू पर share is equal to dividend rate divided by जो आपका normal rate है या capital rate भी बोल देते हैं इसे हम इंटू में paid up तो इसा dividend rate 40 सवाल में क्या दे रखा था 12.5 और share 10 का था 12.5 और share कितने का है solve कर ले जो क्या है अब एक्जाम में तो बोला जाएगा वैसे अगर नहीं बोला गया तो आपके इच्छा इससे करें लेकिन मैं सजेस्ट करूँगा जब यह वाला rate मिल जाएने तो समझ जाई है कि एक्जाम ने dividend yield वाला ही पूछने की कोशिस कर रहा है आप से कर दो